नमस्ते दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि OPUF मुबाइल में कैसे जो है किसी एप को हाइड करें आपके होम स्क्रीन पर जो एप के आईकन दिखते हैं आगर आपको हाइड करना है तो हम आपको आज उसके बारे में बताएंगे सबसे पहले आप अपने सेटिंग पे आपको चाहे ऊपर या नीचे सेक्यूरिटी का आपशन दिखेगा शिक्यूरिटी के आपशन पे आप क्लिक करेंगे अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सस्क्राइब कर लीजिए ऐसे और भी जानकारियों के लिए आप हमारे बेल आइकन को क् आप्षण आएगा pursuit सक्षब करेंगे बाहुद हे अप्षण करने के बाद जो प्राइबेसी पासवर्ट डाला रहा होगा वह डाल के आपको खोलना है ऐसे खोलने के बाद friends आपको ऐसे आईकन दिखेगा एप लॉक का आपके सारे apps इसमें दिखेंगे आपको जो एप को hide करना रहेगा आप उस पे click करेंगे friends click करने के बाद आपको ऐसे दिखेगा enable password verification आप उस पे click करेंगे उस पे click करते ही hide home screen icons दिखेगा आपको home screen से hide करना है उसका आईकन आप इस पे click करेंगे तो आपको ऐसे दिखाएगा you are using hide home screen icons for the first time please set an access number तो आपको एक access number set करना रहेगा जिससे की आपको वो app मिलेगा तो आप अपना एक access number set करिए पहले has फिर आप कुछ भी number डालिए फिर has first में भी has और last में भी has ओके done करिए फिर आपको ऐसे done की रिए पहले ऐसे marking देगा फिर done green हो जाएगा फिर आप done करेंगे ओके देखे don't display notification अगर आपको notification जो आपने app को hide किया है आपको उसका notification भी नहीं चाहिए तो आप ऐसे इसको on करें रहिए और अगर आपको notification एप का उपर चाहिए तो आप इसको off कर सकते हैं नहीं तो न करिए आप आप बैक आजाईए अब आपको वो एप आपने जो hide किया वो कहां से मिलेगा तो उसके लिए आपको मैं बताती हूँ आप अपने dial pad पे आए dial pad पे आने के बाद आपको वो number dial करना है जो आपने set किया है access number ऐसे करते ही आपका hidden app दिख जाएगा देखिए friends आपको हमारी जानकारी कैसी लगी आप हमें comment करके जरूर बताईएगा आप ऐसे app को और भी सारे app को ऐसे hide कर सकते हैं ऐसी mobile से जूड़ी और भी सारी जानकारी है हम आपके लिए लाते रहेंगे तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप हमें comment करके जरूर बताईए हमारे वीडियो को like, share और subscribe जरूर कीजिए thank you for watching